हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class six subject social science की worksheet 27 करेंगे। डेट है इसकी 7 अक्टूबर 2021 और इसका टॉपिक है हड़प्पन बिल्डिंग्स। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले प्लीज़ हमारे चैनल Mindboostingclasses को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखते हैं, in the previous worksheet we read about the architecture of the cities of the Harappan civilization. Harappa की जो सभ्यता है, पिछली worksheet में हमने जाना था कि हड़प्पा की सभ्यता वाले जो जितने भी नगर होते हैं उन नगरों का आर्किटेक्चर कैसा होता है, यानी वो नगर कैसे बने होते हैं। सो, आज हम क्या पढ़ेंगे? Today we will learn about some constructions found in these cities. आज हम पढ़ने वाले हैं कि जो हड़प्पा के नगर हुआ करते थे वहाँ पर कौन-कौन सी इमारतें बनाया करती थीं, उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो जो हमारे आर्कोलॉजिस्ट हैं उन्हें इस बारे में कैसे पता चला? हड़प्पन की जो सिटीज़ हुआ करती थी उनमें कुछ ना कुछ अवशेष मिले होंगे, तब जाकर उन्हें पता चला कि यहाँ पर लोग रहा करते थे। तो इसी प्रकार से हड़प्पा की सिटीज़ में जो है इमारतें मिली हैं, लोगों के घर मिले हैं, झोपड़ियाँ मिली हैं। तो आज हम उन्हीं में से एक फेमस के, फेमस कंस्ट्रक्शन के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है मोहनजोदारो। तो in some cities special buildings were constructed on the citadel. जो सिटाडेल वाला पार्ट होता था, कुछ नगरों में जो सिटाडेल वाला पार्क होता, पार्ट होता था वहाँ पर स्पेशल बिल्डिंग्स बनाई जाती थी। फॉर एग्जाम्पल के लिए मोहनजोदारो, ये एक बहुत स्पेशल टैंक है, a very special tank which archaeologist call the great bath. और आर्कोलॉजिस्ट के द्वारा इसको क्या नाम दिया गया है? Great bath was build in this area. This was lined with bricks, ईंटों से बना हुआ है, कोटेड विद प्लास्टर, प्लास्टर से इसकी ये कोटिंग की गई है इसकी, and made water tight with a layer of natural tar. Natural तार, तार लगाया गया है और ये वाटर टाइट बनाया गया है जिससे आसपास से पानी, देखो इसमें क्या है, ये नहाने के लिए यूज़ किया जाता था तो इसमें पानी भरा जाता था। अब पानी आसपास से निकले ना, उसके लिए इसको वाटर टाइट बनाया गया है, थोड़ा सा जो है तार वार का यूज़ करके बनाया गया है। There were step leading down to it from two side. अगर आपको इससे ऊपर जाना है, आ, मतलब नीचे से ऊपर जाना है और ऊपर से नीचे आना है, तो इस तरीके से सीढ़ियाँ भी यहाँ पर बना रखी हैं। उसके बाद while there were rooms on all side, सीढ़ियाँ हैं और ये जो साइड साइड में अभी हमें पिक्चर में तो नहीं दिखा रखा, लेकिन ये जो साइड साइड में है ये सारे रूम्स हैं जिससे नहाकर रूम्स में लोग जा सकें। और ये ग्रेट बाथ क्यों बनाया गया है? Water was probably brought in from a well, एक कुएँ से यहाँ पर पानी ला, लाया जाता होगा, and drained out after use, और यूज़ के बाद इसको खाली कर दिया जाता होगा। Perhaps important people took a dip in this tank on special occasion occasions. तो शायद से यहाँ फेरेप्स का मतलब होता है शायद, शायद से ही जो इम्पोर्टेंट पीपल हैं वो यहाँ पर आते हों, यानी जो विशिष्ट लोग हैं, महान लोग हैं, वो यहाँ पर अवसरों पर स्नान करने आया करते होंगे। ठीक है, तो अब है आपका क्वेश्चन, ये है see figure two and describe in your own words. आपको इस फिगर को देखना है, अपने शब्दों में यहाँ इसके बारे में कुछ लाइंस लिखनी है। A street in Mohenjodaro with a drain a well. तो मोहनजोदारो जो नगर है उसमें एक गली दिखा रखी है यहाँ पर, और इस स्ट्रीट में नाले के लिए यहाँ पर बीच में जगह भी है, साथ साथ कुआं भी है। तो आप इसके बारे में खुद से आपको खुद कुछ जो है वर्ड्स लिखने हैं, तो इसका आंसर हम लोग करेंगे। उससे पहले मैं हमारे चैनल पर होने वाले स्पीच कंपटीशन के बारे में बताना चाहूँगी। स्पीच कंपटीशन हमारे चैनल माइंड बूस्टिंग कंपटीशन पर हो रहा है। इस बार आप जितनी भी स्पीच की वीडियोस भेजेंगे ना, इस कंपटीशन में आपको स्पीच बोलनी है तो नाम से ही पता चल रहा है। तो स्पीच की जितनी भी वीडियोस आप लोग देंगे सारी की सारी हम अपने चैनल पर अपलोड करेंगे। दस विनर्स चुने जाएंगे जिनको प्राइजेस पहुंचाए जाएंगे। और इसके बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जा सकते हैं और इस कंपटीशन में हिस्सा ले सकते हैं फ्री में, ठीक है। तो आइए अब हम करते हैं इसका आंसर। आपको जो लाइंस लिखनी है वो मैं आपको दिखा देती हूँ, वैसे आप खुद से भी लिख सकते हैं। So in the given finger figure there is a road. Road की जगह आप लोग स्ट्रीट भी लिख सकते हैं कि इस फिगर में जो है एक रोड दिखा रखी है या फिर स्ट्रीट दिखा रखी है, कुछ भी लिख दीजिए। And there in there is some space left in the middle of it, और इसके बीच में कुछ जगह बच गई है। That place with probably from the for the drain, ये जो जगह होगी शायद से वो ड्रेन के लिए होगी, नालों के लिए होगी। The road is made of bricks, जो ये सड़क है वो ईंटों से बनाई गई है। Apart from this there is a well, इसके अलावा एक कुआं भी है। Whose water would be used by people for food etcetera, और उस कुएं का जो पानी है वो लोगों के द्वारा यूज़ किया जाता होगा खाने पीने के नीड्स के लिए, ठीक है, और एसेट्रा यानी आदि। तो इस तरीके से आप जो है लिख सकते हैं, आपका आंसर हो जाएगा ये, ठीक है ना। सो यहीं पर आपकी आज की worksheet फिनिश होती है। I hope आपको समझ आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.